बंगला देस में जो समस्य है ये समस्य क Kollegen हो एक मुदौदा है तो इस So मुद्धा में एक पूरा मुद्धा नहीं है इक इस टीपõरमिक पॉलिशी में का भी को नहीं उस मुदा में जिस दल से से एक हसीना है उस दल के लोगों को और भी तरह किलाब मिलने है उसका मुदा है और इस मुदा में जो सरकारी जो खायदा है, सरकारी जो सेवाए हैं, जो नौकरिया हैं वो आम लोगों तक नहीं पहुंच पारा है ये भी एक मुद्दा है और से मुद्दा में ये भी एक मुद्दा है जब सत्ता के सिर्ष पर जब कोई लोग लंबे समय तक काभिष होता है तो जनता को अंदगी करने लगता है और अपना बपाउती संपति माने लगता है वो सिर् cuma vote के समय हाथ दिखा के ठीक है वोट में लेगा और बाद में रजाक जैसे सब्द जो लिखता है क्या होते है गदाब जब नेता अपने ही देश्क लोगों को गदार कहें लगे तो उसके पार्टी के दिरोज करता है तो ये भी गलत है और ऐसे आवाज हिंदुस्तान में भी पहले भी उठा है कि जब कुछ लोग बोलता है तो कोई बुलेगा तो बास्तर में अगर हम वहाँ पर देख रहे है कि गोवर्मेंट आकरा कुछ देता है वही मेरे आकरा में मेरा ग्रोथ ये है मेरा जीडी पीरियर्ट ये है दुनिया में हमारे इसके ये नंबर ये है लेकिन सवाल है कि आपके नंबर से जन्ता तक क्यों नहीं पहुंच रहे आपके फायद है लोग को नोकरिया को नहीं मिल रही है लोग की बात को नहीं सुरूई जा रही है ठीक है कोट कैसा है तो वहां पर दिख रहा था कि कोट हो तुझी कोट भी देखना है कभी कभी सरकार के सक्ता कसिस्ट बढ़े जो कहीं वो तह हो और उसी के में कुल हो फैसला रहा है ऐसी विवस्थाएं कासिकार हुआ है से लंका भी से लंका भी हम देख रहा हैं कि लोग विश्व देख रहा है कि भाई डिजर्वेशन एक मुदा था तीस परसंद था वहां पर और उन्हीं दल के लोग को मिल दा था कि जो सब बंगलादेश के आजादी के समय में उसको भाग अपना युगदान दिया था उसमें उस मुद्धे को जड़ा गवड से स्कट्टा तोड कर देखो तो और तुम लोग से एक सबाल में कुछ हूंगा भी लोग का सिदा यहीं तो करना कि मुद्धे प्रकर हुआ है एक पीड़ी दिया दो पीड़ी दिया हो गया तीसरे पीड़ी चोटा पीड़ी पास्रा पीड़ी और इप्षलता रहेगा और सम्धान में इस बात को आपने डाल दिया हूंग वहां कि तो गलत है ना इसको हटाई है समिधान से सब्सक्राइए इसी बात पर हुआ है भागना भारत में क्या नहीं होना चाहिए भारत में भारत आजाज का हुआ नाइटीज फोटीश एवर में तो सैटाली से नब्य के बीच का अव्धी कि ते हो पचास और नब्य चाली साल में कोई रिजल्विशन नहीं था सब समाने था नहीं देश अंग्रेजों के कुलामी से बूठ हुआ था ना इस देशे में सब किसी थी यह समझा कि नहीं एक अवर्ग है नो सोसी थे अरी अंग्रेज था हैं 200 साहता था सुनिस सोले सो से सब वर्ण वही था अंग्रेज ने किसी के साथ भेदवा किया कि उसके लिए साव इंदुस्तानी किया था ब्लैट पर जब देश हुआ 47 में आजहार 40 साल में थी बार्ण दिया इस अमाज से अपने बाढ़ देश समाज को और जूट मुर्त एक इपिपी सिंग पागल जो है लाक दिली अलों को क्या दिया है अरक्षा है तो आरक्षा से क्या हुआ एक बर्ग को कहा कि आपको मिलेगा ही नहीं जीरो जब तक वो बर्ग जगता कि नौकरी में हम जाएंगे उसके पहले जिंदल जो कास्ट क्लास पे ज पसक्ति नौकटी में इनजीर चाहता था नौकरी को नौकषार बनना था..ई जब तक समझे समझे तब तक सर्कार कहा कि आपको आधार है के नहीं झेगे और आप जो नय नहीं सरकाराइस जिरियर पार्टी सभी स्डेट वे तो वह सब क्या करता हम साथ परसंट देंगे तो हम सतर परसंट तुम सो परसंट देलो यह कहा दो कि नौकरी नहीं देंगे अरे जब आरे जब आरटसन भी जब दिये थे तो चलो ठीक है एक समय के लिए एक बार बताओ कितने पिरी बोड़ोगे कि ऐसको नदे कि अब उसके बच्छे भी वह कि पंचाद में बच्छे भी हुआ होँगे कि अच्छे पर में बच्चे दूहतर बार्रा आपके लग्ए अच्भी आई कि तो वह कि एस समके त्र्यक्रत्त चौदे स्वें पिरी क्या करे यह अरक्षन है तो क्या अकारड़् सामाना तो क्या मतलब है सवमांता के लिए अलाइक्षन लेका लटकते वी पावक आपको जो कि अबाए रॉक्साइन लाया था चुकि कि लड़ा आधि समांता है जो कि था नहीं बास्ता था जो कि था नहीं बास्ता है चलो एक वर्ष उठाने के लिए अगर आप इस देश्क ही कर रहे हो तो उसको ठाने के तो लैन तो कितना पीरी तर यह टिज करना होका एक थैय करना होगा एक दो दो पीरी के तीन पी wil आ WAY ये चलते रहेंगा करुकिंद इसे मिलते रहेंगाई और फक्रविश्टेय को फी या तो आरक्षन को हटाओ तो क्या भाल सा अरक्षन नहीं है तो सरकार था जिए अरक्षन अगर नहीं है तो यहां में सरकार था ज़िए वह ठीक लिए और क्या नया थिकरा देखो दस परसेंट आपको भी देंगे किसमें दोगे हैं सौ मसीट ठीक है पचास परसेंट उधर साज कर दी है अब दस आपको भी लेगी लोग समझी नहीं आदा लोग कि खेला उपर भी उपर हो जाता है कि कहें लेदे करके इसे समाज बटा और एक दोगस्था क्या हमलों करें जाती अधारिक जन करना इस चाब ठीक डिटी तो यह सब करेंगी समने करनार समझेंग बहुत पॉठ आप लोग जितने सारी हाइस इसुएंट हो मैं आप लोग इसे बुज़रा हूँ मैं अपनी बाद तुम आपके रखूंगा आप लोग यह बताओ क्यों कि आप लोग आईस पिसे तियारी करके हो तापके पास समझ हैं आप एक बत्री को दीये आरेक्षा तुम ही सोचों कि तुमरी ब्हादर है अलग से आईस बंगे तुम बेटी को तुम भी आईस बन गए तक कि आप तुम चाहो कि तुम्हारे बच्चे भी अरक्षन सही बने आईस तुम दो पीडी मिलकी एक पीडी को तो पच्छा से करी सकते थे अब तुम अपने पूरे हर पीदी में रशन चाहोगे तो तुम समाली समानता की बात करते हो तो बता हुए अन्या है कि नहीं है यह है जब दो फीजी को तुमको मिल ही लिया तो तुमारे पीसरा पीजी चौसा पीजी पाटा फीजी कुछ जो मिलेगा तो यह हटना चाहिए और आई जो पकटी गई है तो पूजा पूजा खेरकर का जो भूडाला था तो भी इसलिए कुछ गरबर सरबर कर रहे थी कि हम भीकलांग है अब भीकलांग का के नाम पर कई दफा इधा उसके भूमने से क्या हुआ शिस्टम खुला अब कोई सोचता कि बिकलांग का का ना ठीक है तो फ्रत जो भी वह दे रहा है तो अब लोग बता समाजी आसमानता था तो समानता के लिए अरक्षन अगया था लेकिन जब यह आरक्षम फिर से बहुत बड़ा आसमानता पहिदा करने लगे तो ऐसा अरक्षम क्या करना चाहिए लेकिन तुम जाओ आज बोलने के लिए तुम्हारे उपर समाज के समझदार वर्ग है उससे मिल करके सभी वर्ग के लोग तुम्हारे उपर इमाज जगाने हैं हां मैं खुखव खुद का रहा हूं ना और सरकार ने इसी आरक्षन जैसे ही आया यह याद होगा आरक्षन लाने वाला कौन है विसुनाव प्रताव सिंग और उसी समय नाट्यूवन में मन्मौ शिंग ने क्या किया आरक्षन के प्रभाव से सम्हान लोग को बचाने क्लिए क ग्लोगलाइजेशन और नतीजा क्या हुआ देश में जो भी संस्था है धीमे धीमे प्राइबिटाइज हुआ ग्लोगलाइज हुआ और नहीं तो आज आप बहुत पहले यह दंगे होना सुझ हो हुआ है जो आज बंगलादेश में देपर भी मिलगा है जन्दल क्लास तो ग्लोग था उसको लोकरित मिलता नहीं तो वह प्राइबिटाईशन उसका जान बचा दिया लिक्ट्राइबिट्र ने और क्या किया है और अवो प्राइबिटाइज के करनब हम लोग के नुक्सान पहुच राए है हो रहा है कि मलता है शल्दू क्कभव बोगई यह समस्या होते रहें एक समस्या के लिए आप कई तरह के समस्या को पैदा कर रहें तो ये सब समस्या देर सबेर बहुत बड़ा विबातकान बनेगा तो सब्ता पे बैठा हुआ लोग है जमी से तस नहीं था सब्सक्राइब बड़ा तो पता इस देश का लोग भी जड़ा नेताओं के चाल इस बाजीगरी को समझ जाए और लोग अपने भी आ गया तो इस टेट से लेकर गए और सेंटर तक लोग के समस्या ख़़ा हो जगे पर इन बातों के विचार करने के जरूरत हैं गुस्रा और समयधारी के साथ चुकि आजकल के आज फेस्बुक पर सोचल मीडिया पर बहुत सारे लोग ग्यान देने वाला है और ऐसे कुछ बात को अगर डाल दो दिखन लोग तुम क्या-क्या ना कहेगा पर यह वीचार नहीं है मूद्दे इस तो वीचार करना चाहिए यहां के अनल सके यहां के नेताल के और यहां के आम लोग को भी जो सेवा से मंस्जी था मूद्द भी जो सेवा ने उसको, next when a got owner, Kling 5 का बात हम लोग कि ए, तुम लोग मेरे बाद से सामध मैं दो सकता है, हो और नहीं कि घाई हो, परो नहीं जो तुम्हारा अपना भगत, पर, क्या होना चाहिए, तुम लोग क्या लगता है, अर्सम दहना चाहिए, प्रफ़ेटि नहीं रहा से हैं। अगर उसको अधार कहने सही है। कि इकोनॉमिक अली जो बेकवर्ड क्लास है इसे। उन सब को मिलेगा किसी भी पर रहत हो। यारक्षन का नहीं होना कि जिसा है। जर्नल्का करेकवर्णा में 500-95rd ततव को मतुमिक नहीं ततव पृषे मैं यारक्षन है। इसे में गरम्ति पहुत धासर्ण, बरखावी इन अलएखन, नौति पहुत आसरुके का दीन के हुआ। ऐत आसरु में फ्रेक्षन कर दिया हुआ है। कि जंदल के जो बच्चे हैं उते अगर गटे में नीट को कौलिफाई कर जाता है अब पढ़ाने के लोग पस पैसे लिए तो जंदल में हैं फी अफॉर्ड नहीं कर पाता है कि नीट के पढ़ाई मेडिकल के पढ़ाई हैं अब मेडिकल के पढ़ाई में 20-30 लाग खर्चा होगा अब 30 लाग तुमको बैंक से तुम ले करके दिये भी तो बच्चा जब निगलेगा किसे इंडी बीस को करके तो उसको उसको वह 30,000 को महिना कमाए कि लिए कि इसका अब होस्पिरल बना लिए लोगे पैसे बाले लोगे और उसमें डॉक्ट्रों को रखता है कि आप आये सल्डी पर रही सरकार करती कि मेरे पास गवर्मेंट के रेकिंसी नहीं है प्राइबिक में जाक काम करोगे और वहां महीने के बान देगा कि आप तर्यासरा का महीना व करेंगा तो उनकी भी हलत अच्छी नहीं रजाएगा तो द्लीक है और अक्सम की करन भारत के अभी कास का दोधर है जो होना चीजिए यह अगति में क्या हो गया है बहुत धीमा प्रगति हो रहा है चुकि टैलेंट हंट हुआ है तो टैलेंट हंट हम नहीं जाने जो हुआ ह आप किसी को कोई बाइबार्थ ब्रेन तो यूज का भी सह है और इसलिए हम उसको घीज दे पहे हैं कि नहीं नहीं तुम इस परिबार से हुआ तुम में ते बुद्धी हो सकता है तुम ठैर तुम को नहीं बनाएंगी इसको डालगा यहां पे तुम एलिए अपने बुद्ध इतना अच्छा तुम इतना अच्छा आर्मी का जौब था और अवनी भी रिदा करके आर्मी में आग लगा दिया सरकार्ट और आप सम्झे पिछले इतने सालों से लगताथ सम्झाने के प्रयास करें कि बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है और इक को नहीं कहेगा इस अब नहीं के सब्सक्राट करें कि अधिद्र को भी प्रवाइन उसके अंदर कोई देश कुसर नहीं है सब्सक्राइब को असिस्टों को खूगा लिए वो ठीक कर रहा है यह सब्सक्राइब मेरे पसंदीदा नेता नहीं है लेकि उसकी बाते कुछ बात ठीक लगती है कि सब्सक्राइब कर दिया है वो ठावीज लोग उनमें एक समझदारी की होना से इस सब तरह का एक तरफा जो है रात में सब्सक्राइब भांग गोलत था कर उठी आरे खत्रा जारी कर दिये वो फट्वा जारी होने से नहीं होगा ठीक है और और देसों में ऐसा हो रहा है तर अब है क्या टेक्न लॉजिए उसके हिसाब से हो रहा है हमारे ही लोग अउठा नूपन आंटा चाभ अभी अकार तो अमेरिका कर अभिए असे हिंदि तो बोलने नहीं आरे है तो कपरा नहीं पन पा रहा है हो और कोफ्य अमेरिकल लगा दे रहा है और तो पहूना देर हो ह सबक्राुस को घरवारी हैं नहीं यह क्या हुआ है जिसक भीया vrijकास की जाता तो चाहिए थी欸 कादौ कर रहे पास पास vain लोग व्हुन को दिन दूट ayre अभले लिग करता लोग मनेक्त्हे लोग लोग नहीं करता है, लोग निकित हे लिए कि। इमान के प्रणुना सोजो कर दिया, तो नेतागिरी भी पढ़े लिखे लोग आने लगेंगे, और जब पढ़े लिखे लोग आएंगे, ठीक है, उनमें आप तयार कर लेना, ठीक लोग अच्छे में, लोग बना के लिए आता है, सिस्टम में, ठीक है न, योगता तो किया हुए है, इसमें, और जो अगर ये समात्रन जानते हो, तो फिर नेता सही होता है, ऐसा नेता बुड़े है, बहुत से नेता बहुत अच्छे भी है, जैसे निदिन एक नाम है जोने मुंबई वाले नेता करना है, नहीं, मुंबई के नेता है वो, परिवान मंत्री है, अडर्य गरड़कडी के विसह 봤ious में, बिश iç का हर ची जानेता है, बहुत अच्छाड़न Aaroc, योगी आधितनात के विश्यध होता है अच्छानेता है योगी आधितनात के विशह लोह कहता है ची जानेता नेता है कौन खाना चैने? इमेज caia? ingaj योगी अतलत इका कुछ लोग के लिए अच्छा लगता हो गुछ लोग के लिए अच्छा नहीं लगदा कुछ बदमासों के लिए बहुत बुरा हो माचों के लिए बहुत इसा तो जो बदमास है उसको हटा वाधादित कोई बुरा है नहीं मेरी होता तो वही करता है जो कर रहे हैं तो दिल कितना दूखता है तो नहीं मन करता है तो योगिया दिटार वही तो कर रहा है बदमासों के सफाई कर रहे हो कभी कहा है कि किसी को किसी सरीकादी को दंगिया है तो यह दम सही नेता है एक दम सही नेता और इसके लिए करेजा मोटा करना पड़ेगा तो को हिम्मत दिखाना पड़ेगा